अगर आप अपनी लाइफ के किसी भी एरिया में खुश नहीं हैं, आपकी लाइफ का कोई भी फील्ड, चाहे वो हेल्थ हो, करियर हो, रिलेशनशिप हो या मनी हो, उसमें आपकी लाइफ वैसी नहीं है जैसी आप चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आप अपनी लाइफ के हर एरिया के बारे में अपने थॉट्स लिखिए, अपने बिलीव्स लिखिए कि क्या सोचते हैं आप अपनी लाइफ के उस एरिया को लेकर, कैसी आपकी लाइफ है, क्या आपको किसी से कोई कंप्लेन है, क्या किसी से एंगर है, क्या आप फ्रस्ट्रेशन में हैं, या फिर आपके मन में वो बातें हैं, वो गलत बातें हैं जो आपने इधर-उधर से सुनी हैं, अपने घर में, अपने पेरेंट्स से या कहीं बाहर लोगों से सुनी हैं, वो गलत बिलीव्स हैं आपके मन में जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं कि आप अच्छे नहीं दिखते हैं, आपके लुक्स को लेकर लोग आपको बुरा-बुरा बोलते हैं, तो वो आपके नेगेटिव बिलीव्स हो सकते हैं जो आपको सक्सेसफुल होने से, एक अच्छी लाइफ जीने से रोक रहे हैं। या फिर रिलेशनशिप को लेकर भी आपके वो नेगेटिव बिलीव्स हो सकते हैं जिसकी वजह से आप एक अच्छी रिलेशनशिप मैनिफेस्ट नहीं कर पा रही हैं, आप खुद को वर्दी फील नहीं करते हैं। वो सारे रीज़न्स लिखिए, क्या रीज़न्स हैं जिसकी वजह से आपको लगता है कि आपकी लाइफ वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए। आपकी हेल्थ में कोई भी प्रॉब्लम है, आपके लुक्स में कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप वो रीज़न्स लिखिए कि क्यों आप खुद को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हैं, क्यों आपको अपने लुक्स से प्रॉब्लम है। हो सकता है आपको आपके घर में, बाहर आपके फ्रेंड्स ने हमेशा आपको बुरा फील कराया हो, बॉडी शेम किया हो आपको, आपके लुक्स को लेकर, आपके वेट को लेकर, या किसी भी चीज़ को लेकर उन्होंने आपको बुरा फील कराया हो और इस वजह से वो बातें आपके मन में बैठ गई हैं और आप ये सोच रहे हैं कि आप अच्छे नहीं दिखते हैं, या फिर आपका कलर डार्क है, या फिर आपके हेयर ब्यूटीफुल नहीं है, या फिर आपका फेस उतना अच्छा नहीं है। ऐसा कुछ भी हो सकता है रीज़न जिसकी वजह से आप खुद को वर्दी नहीं मान रही हैं, खुद को ब्यूटीफुल नहीं मान रही हैं। लिखिए वो रीज़न। आपकी हेल्थ में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उस हेल्थ के बारे में आपके बिलीफ्स क्या हैं, आपको क्या लगता है कि आपकी हेल्थ के लिए क्या-क्या रीज़न्स हैं जो सही नहीं हैं, लिखिए। आपके करियर में अगर आप उतने सक्सेसफुल नहीं हैं, एक अच्छी जॉब नहीं है आपके पास, एक अच्छी एजुकेशन अगर आपको नहीं मिल पाई है, तो उसके लिए आपके मन में क्या-क्या थॉट्स हैं, क्या-क्या बिलीफ्स हैं, उन्हें लिखिए कि अगर आप अपने पेरेंट्स को ब्लेम कर रहे हैं, कंप्लेन कर रहे हैं कि आपको अच्छी एजुकेशन नहीं दिलाई है उन्होंने, या आपको अच्छे इंस्टीट्यूट में, अच्छे कोर्स में एडमिशन नहीं मिला है, या फिर किसी भी वजह से आपको अच्छा जॉब नहीं मिला है और आप उतना अर्न नहीं कर पा रहे हैं जितना कि आप अर्न करना चाहते हैं, लिखिए वो रीज़न्स कि क्या है आपके मन में वो सारे निगेटिव बिलीफ्स जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। मनी को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर, अगर आप शादी करना चाह रहे हैं, एक अच्छा लाइफ पार्टनर मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं और नहीं कर पा रहे हैं और आपके मन में कुछ भी चल रहा है उस चीज़ को लेकर, उन रीज़न्स को ढूंढिए, आपके वो बिलीफ्स, वो निगेटिव थॉट्स क्या हैं जो आपको किसी भी एरिया में आगे बढ़ने से रोक रहे हैं।
इस टॉपिक को डिसएम्पावरिंग बिलीफ का नाम दीजिए और इसमें वो सारी नेगेटिव चीज़ें लिखिए जो आपको कहीं भी आगे बढ़ने से, सक्सेसफुल होने से, आपकी लाइफ में खुशी को आने से रोक रही है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, अब आपको इन सारे बिलीव्स को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है। जो भी चीज़ है, जैसे आप अपने लुक्स को लेकर जो भी बुरा फील कर रहे हैं कि आपके लुक्स अच्छे नहीं हैं, आपका वेट सही नहीं है, आपकी हेल्थ सही नहीं है, आपको अच्छा जॉब नहीं मिल पा रहा है, ये सारी चीज़ों को आप पॉजिटिव में कन्वर्ट करके लिखिए कि आपके लुक्स बहुत अच्छे हैं, आप बहुत ब्यूटीफुल हैं, आप अच्छा डिज़र्व करते हैं। सबसे पहले खुद को लकी मानिए। अगर आप हमेशा ये सोचते हैं कि आप अनलकी हैं तो आप सबसे पहले ये सोचना स्टार्ट करिए कि आप बहुत ज़्यादा लकी हैं। इस पूरी दुनिया में आपसे ज़्यादा लकी कोई भी नहीं है। आप खुद को लकी मानना स्टार्ट करिए। मिरर में देखकर बार बार कहिए कि मैं सबसे ज़्यादा लकी हूँ इस दुनिया में। अपने आप को ब्यूटीफुल मानना स्टार्ट करिए। अपने आप को मिरर में देखकर बार बार कहिए कि मैं बहुत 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 ज़्यादा ब्यूटीफुल हूँ, कि मेरी हेल्थ एकदम परफेक्ट है, मैं हर चीज़ को डिज़र्व करती हूँ, मैं इस दुनिया की सारी खुशियाँ डिज़र्व करती हूँ, मैं एक अच्छा जॉब, एक अच्छा करियर डिज़र्व करती हूँ। मंथ में आपको कितने इनकम चाहिए अपने लिए उसे भी लिखिए कि मैं ये इनकम को डिज़र्व करती हूँ, मैं एक अच्छी रिलेशनशिप को डिज़र्व करती हूँ। इस तरह से हर एक चीज़ को, हर नेगेटिव सेंटेंस को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है आपको। सारे नेगेटिव सेंटेंसेस को आपको कट कर देना है। उस पेपर को आप फाड़ कर फेंक सकते हैं, जला सकते हैं, किसी भी तरह से आप उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। जो पॉजिटिव चीज़ें आपने लिखी हैं उन पॉजिटिव चीज़ों को आपको बार बार पढ़ना है, पूरे फेथ के साथ पढ़ना है, मिरर में देख के पढ़ना है, बार बार अफर्म करना है और इस तरह से इतनी बार अफर्म करना है कि जब तक कि आपको उन चीज़ों पर बिलीव ना हो जाए कि वो सब कुछ सच है। अगर आपको ये लग रहा है, आपका कॉन्शियस माइंड उन चीज़ों को पढ़ते वक्त ये कहता है कि ये सच नहीं है, ऐसा नहीं हो रहा है, तो आपको बिलीव नहीं करना है। आपको फिर भी बार बार उन सारी अफर्मेशंस को पढ़ना है, खुद को बिलीव कराना है कि आप जो पढ़ रहे हैं ना, आप जो बोल रहे हैं ना, वो सब कुछ सच है। अपने आप को ये बिलीव कराइए कि आप सारी खुशियाँ डिज़र्व करते हैं, क्योंकि आपकी लाइफ वैसी ही होती है जैसा कि आप सोचते हैं। आप अपनी लाइफ को खुद ही क्रिएट करते हैं। आपकी लाइफ में आज की डेट में जो भी है, जैसा भी है, वो सब कुछ सिर्फ और सिर्फ आप ही का क्रिएशन है। अपने आप कुछ भी नहीं होता है। भगवान ने किसी की भी किस्मत में ऐसा कुछ परमानेंट नहीं लिखा है कि जिसे आप बदल नहीं सकते हैं। हॉरोस्कोप में जो भी लोग कुंडली में बिलीव करते हैं, पंडितों के चक्कर लगाते रहते हैं, ट्रस्ट मी गाइस, उन पंडितों को खुद अपना फ्यूचर नहीं पता होता है। उनके चक्कर में अपना फ्यूचर, अपना प्रेजेंट मत वेस्ट करिए उनकी किसी भी बात को मन में बिठाकर। आपके हाथ में है आपका फ्यूचर, आपकी लाइफ आपके कंट्रोल में है। आपको कंट्रोल लेना पड़ेगा अपने हाथ में और अपने सारे थॉट्स को ठीक करना ही पड़ेगा।
और जब लाइफ में कुछ बहुत बुरा चल रहा हो तो उसको वर्स्ट तक इमेजिन कर लीजिए कि वर्स्ट से वर्स्ट क्या हो सकता है। फिर अपने आप से पूछिए कि क्या आप अपनी लाइफ को इतनी वर्स्ट देखना चाहेंगे? नहीं ना, तो ये सही टाइम है। ये मत सोचिए कि कल तक आपने कुछ नहीं किया या ये चीज़ें आपको पहले पता होती तो आप पहले कुछ कर पाते। कोई बात नहीं, आज से अभी से शुरुआत करिए। कल तक जो भी हो गया हो गया, वो सब कुछ पास्ट था, वो सब कुछ ख़त्म हो चुका है। आज अभी इसी वक्त आपके पास एक नई अपॉर्चुनिटी है अपनी लाइफ को वैसी बनाने की जैसी आप जीना चाहते हैं। तो अभी अपनी लाइफ की कमांड अपने हाथ में लीजिए और वो सोचिए जो आप चाहते हैं। लाइफ वैसी होगी तब होगी जब आप उस चीज़ पर फोकस करेंगे जो आप चाहते हैं। जब तक आप अनवांटेड पर फोकस करते रहेंगे आपकी लाइफ अनवांटेड वाली ही होती रहेगी, वैसी ही सिचुएशंस आपकी लाइफ में होती रहेंगी जो आप नहीं चाहते हैं, क्योंकि आप कॉन्स्टेंटली वही सोच रहे हैं जो आप नहीं चाहते हैं। आपको अपना फोकस अनवांटेड से वांटेड पर शिफ्ट करना ही पड़ेगा, हमेशा अलाइनमेंट में रहना ही होगा। और अलाइनमेंट में रहने का सबसे ईजी तरीका है कि आप वो सोचिए जो आप चाहते हैं और अपने फ्यूचर को लेकर एक्साइटेड रहिए हमेशा, क्योंकि कल बहुत अच्छा हो सकता है। आप जैसा चाहते हैं वैसा हो सकता है, जैसी जॉब आप चाहते हैं वैसी जॉब आपको मिल सकती है, जैसी हेल्थ आप चाहते हैं, जैसे लुक्स आप चाहते हैं वैसे हो सकते हैं। आप सोचना तो स्टार्ट करिए, आपको एग्जैक्टली वैसा रिलेशनशिप मिल सकता है जैसा आप चाहते हैं। आप जब तक सोचेंगे ही नहीं तो कैसे मिलेगा? अगर आप पहले से ही सैड होकर बैठ जाएंगे कि आप अच्छा डिज़र्व नहीं करते हैं तो ट्रस्ट मी आपको यूनिवर्स वैसा ही देगी, वैसा ही रिलेशनशिप देगी और आप वैसे ही सैड फील करेंगे। इसलिए अगर आप अच्छा पार्टनर चाहते हैं अपने लिए तो अच्छा अच्छा सोचना स्टार्ट करिए और एक्साइटेड हो जाइए। वो अच्छा पार्टनर जब आपकी लाइफ में आएगा तब आप कितने खुश होंगे, वैसी खुशी आप पहले से ही मनाना स्टार्ट करिए और हमेशा अच्छा फील करिए, हमेशा ग्रैटिट्यूड में रहिए, तब यूनिवर्स आपको और ज़्यादा चांसेस देंगी और ज़्यादा ग्रैटिट्यूड होने के, और ज़्यादा ग्रेटफुल होने के।